जैसा कि आप सब जानते ही है कि आज सुभा ही करीना कपूर खान ने दिया अपनी दूसरे बेटे को जड़ जिसके बाद से ही हर कोई शोशल मीडिया पर दे रहा है इस कापल को बढ़ाई लेकिन वही कुछ फैंस ऐसे भी है जो करीना कपूर खान के परिवार को लेकर कुछ ऐसी बाते कह रहे हैं जिससे जानमे के बाद आप भी हैरान होंगे दरसल आप सभी ने हमारी रिपोर्ट के हेडलाइन पर तो गौर फरमाया ही होगा जिस पर हमने लिखा है कि सैफ की संपत्ति के हुए तीन हिस्से पटोधी पडिवार को लेकर आई बड़ी खाबर दरसल आपको बता दे कि यहाँ पर कुछ लोग है जो ये कमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं सैफ अली खान को लेकर कि सैफ अली खान की संपत्ति के अब होंगे तीन हिस्से इसने कहा है तो आपको बता दे कि यहाँ पर कुछ लोग तो है जिनोंने ये कह दिया है कि तैमूर बाबा तयार है अपने छोटे से जुनियर नवाब की एंट्री के लिए तो वहीं कुछ लोग कर रहे है करीना कपूर खान के बच्ची की पहली जलग को का देखने का इंतजार लेकिन वहीं में से गोटू शक्स नाम का एक लड़का है गोटू शक्षम जिन्होंने एक ऐसा कमेंट किया जिस पर लोग काफी रियाक्शन दे रहे हैं इन्होंने लिखा है करीना कपूर के दूसरे बच्चे के जन के बाद कि अब सैफली खान की प्रॉपर्टी के होंगे त तीन पाथ सैफली खान की प्रॉपर्टी के तीन पाथ हो गए है यानि कि सैफली खान की संपत्ति अब तीन हिस्सों में बढ़ चुकी है पहला सैफली खान के सबसे बड़े बेटे इबराहिम अली खान दूसरा बेटा है सैफली खान का कैमूर अली खान और तीसरा बेटा ह सैफली खान का जिसने हाल ही में लिया है जन और अब ऐसे बाते हो रही है सैफली खान की संपक्ति को लेकर कि अब संपक्ति के तीन हिस्से बनेंगे और तीनों नवावों के बीच सैफ की ये संपक्ति पढ़ेंगे नेक्स्ट मैं लाइफ से रज्मी की लिपाउट झाल